नमस्ते दोस्तों, आपका cook with Pinky चैनल में फिर से स्वागत है। आज हम बनाएँगे गुजिया। गुजिया में क्या क्या सामग्री लगेगी वो एक बार चेक कर लेते हैं। कुछ ड्राई फ्रूट्स लेंगे डालने के लिए, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, काजू थोड़े से थोड़े से बादाम, थोड़ी सी ये चिरौंजी है, कहीं इसको दाख बोलते हैं। इसमें हम मावा डालेंगे। मावा आपके पास जितना भी अवेलेबल हो आप उतना यूज़ कर सकते हैं। मैं ये ले रही हूँ, ये आधा के जी से ज़्यादा मावा है, घर का बना हुआ है, आप देख सकते हैं। अब चलते हैं गैस की तरफ। सबसे पहले सूजी को भूनेंगे। कढ़ाई को गर्म करने के लिए रख दिया। अब इसमें डालेंगे सूजी। अब इसको भूनेंगे। सूजी को भून लिया है पूरी तरह से। अब गैस को ऑफ कर देंगे। गैस को ऑफ करने के बाद भी चलाते रहेंगे। अभी क्या है कि कढ़ाई गर्म है, इसीलिए। अब हम सूजी को ठंडा होने देते हैं। सूजी पूरी तरह से ठंडी हो जाए। सूजी को एक बर्तन में निकाल लिया है। सूजी अच्छे से ठंडी हो गई है। अब इसमें सभी सामान को मिक्स कर देंगे। पहले डालेंगे नारियल। ये मैं किशमिश दिखाना भूल गई थी। किशमिश, जिंजर पाउडर को भी दिखाना भूल गई। थोड़ा सा जिंजर पाउडर डालेंगे। जिंजर पाउडर मैं ताज़ा पीस कर डाल रही हूँ, आप पैकेट वाला भी डाल सकते हैं। अब इसमें डालेंगे सभी ड्राई फ्रूट्स को। ये कूट लिया हल्का दरदरा। अब डालेंगे शुगर पाउडर। अब सभी सामान को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी सामान अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसमें डालेंगे मावा। पूरा सामान अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब ये गुजिया बनने के लिए रेडी हो गया है। अब इसको हम उठा के रख देते हैं। गुजिया का आटा लगाएंगे पहले। ये मैदा लिए इतनी, मैदा को अच्छे से छान लिया है। अब इसमें डालेंगे दही। ये दो बड़े चम्मच दही लिया है। दही को डाल लेंगे।
एक चम्मच लेंगे देसी घी, इसको भी इसमें मिक्स कर लेंगे। अब इनको अच्छे से आटे में पूरी तरह से मिक्स हो जाए, इतना मिक्स करेंगे। दही और घी अच्छे से मिक्स हो गया है इसमें। अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे, एक साथ पानी नहीं डालेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालने के बाद इसको हल्के हाथों से गूँथेंगे। मैदे का इस तरह का डो बना लेंगे, सॉफ्ट और स्मूथ, ज़्यादा हार्ड नहीं होना चाहिए गुजिया बनाने के लिए आटा। मैं आपको ये तोड़ कर दिखाती हूँ, इसकी एक लोई भी बनाकर दिखाती हूँ। ज़्यादा हार्ड नहीं है, सॉफ्ट है। हल्का सूखा आटा लगाएंगे। सूखा आटा लगाने के बाद अब इसकी पूड़ी बनाएंगे। पूड़ी हम पतली बनाएंगे, गोल बनाने की ज़रूरत नहीं है। गुजिया में कोई शेप वाली पूड़ी नहीं बनती है, कैसी भी बेल सकते हैं। पूड़ी को बेल लिया है। अब फ्रेम पर हल्का सूखा आटा लगाएंगे, इस पर पूड़ी बिछाएंगे इस तरह से। अब इसमें जो गुजिया का मसाला बनाया उसको भर देंगे, एक से दो चम्मच पूरी तरह से गुजिया भर जाए। मसाला भरने के बाद फिर हल्के हाथों से इसको इस तरह से प्रेस करेंगे। आप देख सकते हैं, प्रेस करने के बाद फिर इसका आटा ऊपर का जो निकलता है उसको तोड़ देंगे, गुजिया को निकाल लेंगे। इसी तरह सभी गुजिया बना लेंगे। सभी गुजिया को ये बनाकर रख लिया है। गुजिया बनाने के बाद कपड़े से ज़रूर ढकें। क्या है कि गुजिया के ऊपर पपड़ी पड़ जाती है, उसकी पूड़ी सूख जाती है। अब इनको तलेंगे। तलने के लिए तेल को गर्म कर लिया है। पहले एक गुजिया डालकर चेक करेंगे। सेम उसी प्रोसेस से हम बाकी सभी गुजियाओं को तल लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे, क्योंकि ज़्यादा हाई रखने से गुजिया जल सकती है। आप देख सकते हैं मैंने किस तरह से तल रही हूँ, दबा दबा के, क्यों पलटने में प्रॉब्लम होती है। सभी गुजियाओं को तल लिया है मैंने। अब एक गुजिया आपको तोड़कर दिखाती हूँ कितनी सॉफ्ट।
मुलायम बनी है।
अगर आपको गुजिया बनाने की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।
और।
बाय बाय, मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।